हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes और मैं हूं बच्चों आपका प्रज्वल सिंह, केमिस्ट्री केमिस्ट्री मेंटर। आज बच्चों हम आपका स्टार्ट करेंगे कि विस्थापन मीन्स प्रतिस्थापन अपक्रिया बच्चों क्या होती है। तो बच्चों विस्थापन मतलब क्या होता है, जैसे कि अगर आप एक लोग हैं कहीं पर जा रहे हैं और आपको कोई वहाँ से हटा करके वो वहाँ जाकर बैठ जाए। अगर बच्चों आप कहीं पर बैठे हैं और वहाँ से आपको कोई रिप्लेस कर दे, हटाकर वहाँ पर जाकर कोई और दूसरा बैठ जाए, तो ये क्या हुआ बस, तो विस्थापन हुआ, प्रतिस्थापन हुआ। तो यही चीज़ होती है रासायनिक अपक्रियाओं में भी। क्या होती है कि जब कोई अधिक क्रियाशील तत्व या समूह, जब कोई अधिक क्रियाशील तत्व या समूह कम क्रियाशील तत्व या समूह को उसके <coughs> जब कोई अधिक क्रियाशील तत्व या समूह उसके कम क्रियाशील तत्व या समूह को रिप्लेस कर देता है, उसके विलयन से हटा देता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, विस्थापन अपक्रिया कहते हैं। एक बार बच्चों फिर से हम जानते हैं विस्थापन अपक्रिया क्या होती है। जब कोई अधिक क्रियाशील तत्व या समूह कम क्रियाशील तत्व या समूह को रिप्लेस कर देता है, हटा देता है, विस्थापित कर देता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, विस्थापन अपक्रिया कहते हैं। तो यहाँ पर बच्चों हम क्या लिख रहे हैं, यहाँ पे थोड़ा आप ध्यान दीजिए। जब कोई अधिक क्रियाशील तत्व या समूह कम क्रियाशील कम क्रियाशील तत्व या समूह को विस्थापित कर देता है, विस्थापित कर देता है, तो इसे तो इसे विस्थापन अभिक्रिया तो इसे विस्थापन अभिक्रिया बच्चों कहते हैं। जैसे बच्चों आपके बुक में एग्जाम्पल दिया है और इसमें दिया है बच्चों कि एफ ई और बच्चों यहाँ पर दिया आपको कॉपर सल्फेट एक से बच्चों अब बच्चों यहाँ पर समझिए, एफई को हम कहते हैं बच्चों आयरन, क्या कहते हैं? आयरन कहते हैं। और लैटिन में बच्चों एफई को हम क्या कहते हैं? फेरम कहते हैं। क्या कहते हैं? फेरम। अब फेरम कहने के कारण इसे हम एफई प्रदर्शित करते हैं। और एफई की क्रियाशीलता बच्चों, एफई की क्रियाशीलता ज़्यादा होती है, क्रियाशीलता ज़्यादा होती है, एफई क्रियाशीलता बच्चों क्या होती है? ज़्यादा होती है। अब एफई की क्रियाशीलता ज़्यादा होती है इसलिए एफई क्या करेगा? कॉपर को उसके विलयन से क्या करेगा? रिप्लेस कर देगा, हटा देगा। क्या करेगा? रिप्लेस कर देगा, हटा देगा। तो क्या बनेगा बच्चों बताइए आप? Ferrous sulphate, F E S O four, इसे हम क्या कहते हैं बच्चों? फेरस सल्फेट। इसको हम क्या कहते हैं? Ferrous sulphate. और बच्चों आपका क्या बचा? कॉपर बचा ना बच्चों, ये एक्वस में हो गए, ये एक्वस में, और बच्चों कॉपर क्या रहा आपका? सॉलिड में। क्या इतनी बातें समझ में आई आपको? इतनी बातें बच्चों समझ में आई होगी। तो यह कौन सी अपक्रिया है? विस्थापन अपक्रिया है। कौन सी अपक्रिया है? विस्थापन, रिप्लेसमेंट, प्रतिस्थापन अपक्रिया है बच्चों। अगर हम यहाँ पर बात करें हम आपके कि एक बच्चों नोट जानते रहिएगा, अक्सर बच्चे कंफ्यूज होते हैं, कंफ्यूज होते हैं बच्चों। फेरस सल्फेट का फार्मूला क्या होता है? फेरिक सल्फेट का फार्मूला क्या होता है? फेरस सल्फेट। और बच्चों अक्सर बच्चे कंफ्यूज होते हैं फेरिक सल्फेट। तो बच्चों फेरस सल्फेट का फार्मूला जो होता है वह क्या होता है बच्चों? F E S O four. क्या होता है? F E S O four ferrous sulphate. और फेरिक का क्या होता है बच्चों? F E two S O four taken thrice, F E two S O four taken thrice. ये क्या होता है बच्चों? फेरिक होता है। अगर बच्चों यहाँ पर देखेंगे, अगर यहाँ पर कौन सा आयन आपको मिलेगा? F E two plus ion मिलेगा। और यहाँ से बच्चों आपको कौन सा आयन मिलेगा? अगर यहाँ पर देखेंगे तो आपको क्या मिलेगा बच्चों? एफ ई थ्री प्लस मिलेगा। तो इसे हम कहते हैं फेरिक आयन और इसे हम कहते हैं क्या बच्चों? फेरस आयन। इसे हम कहते हैं फेरिक आयन और इसको कहते हैं बच्चों, सॉरी, इसे हम कहते हैं फेरिक आयन, इसे हम कहते हैं फेरस आयन। तो इसे याद रखिएगा बच्चों। तो यह कौन सी अपक्रिया है बच्चों? विस्थापन अपक्रिया, प्रतिस्थापन अपक्रिया है। अब बच्चों एक एग्जाम्पल और इसमें दिया है, वह एग्जाम्पल बच्चों क्या है, इसे आप समझिए कि हमने लिया बच्चों जिंक लिया, और जिंक किस अवस्था में? सॉलिड में है, और यहाँ पर क्या बच्चों? कॉपर सल्फेट है। फिर उसी प्रकार से कॉपर सल्फेट, क्या बच्चों? कॉपर सल्फेट एक्वस है। और जब बच्चों हमने क्या किया, जिंक की राड को कॉपर सल्फेट की विलयन में डाला तो जिंक की क्रियाशीलता ज़्यादा होने के कारण जिंक ने कॉपर को क्या कर दिया, रिप्लेस कर दिया और क्या बन गया बच्चों आपका, जिंक सल्फेट बन गया। क्या बन गया बच्चों आपका, जिंक सल्फेट बन गया। और जो जिंक सल्फेट बना बच्चों, और आपका क्या बन गया, और कॉपर बच्चों क्या हो गया आपका, अलग हो गया। कॉपर बच्चों आपका क्या हो गया, अलग हो गया। तो ये कौन सी अभिक्रिया है, यह कौन सी अभिक्रिया है कोई पूछे तो यहाँ पर हम देख रहे हैं बच्चों विस्थापन हो रहा है। क्या हो रहा है, विस्थापन, इसलिए हम इसको क्या कहेंगे, विस्थापन अभिक्रिया कहेंगे। अब बच्चों एक अभिक्रिया और दिया हुआ है आप में, ऊष्माक्षेपी और ऊष्माशोषी अभिक्रिया क्या होती है बच्चों, और इसको भी हम समझ लेते हैं। तो बच्चों हम क्या देखेंगे आपका, ऊष्माक्षेपी, ऊष्माक्षेपी एवं ऊष्माशोषी अभिक्रिया, ऊष्माक्षेपी एवं ऊष्माशोषी अभिक्रिया। तो सबसे पहले बच्चों में आप आपका हेडिंग लगा लेते हैं ऊष्माक्षेपी। क्या बच्चों, ऊष्माक्षेपी। अब ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्या होती है बच्चों, ऊष्मा का मतलब है बच्चों ऊष्मा, और क्षेपी का मतलब है बच्चों निकलना। क्षेपी का क्या मतलब, तो रिलीज होना, निकलना। तो वह अभिक्रिया जिसमें ऊष्मा निकलती है उसे हम क्या कहेंगे, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहेंगे। तो डिफिनीशन क्या लिख सकते हैं बच्चों, वह रासायनिक अभिक्रिया, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें ऊष्मा निकलती है, जिसमें ऊष्मा निकलती है उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। उसे क्या कहते हैं, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं बच्चों। जैसे आप ध्यान दीजिए बच्चों कि कार्बन बच्चों, कार्बन मतलब बच्चों क्या है, ग्रेफाइट। ये कार्बन का रूप में लेते हैं ग्रेफाइट। ऑक्सीजन से रिएक्ट करके के बच्चों, ऑक्सीजन से रिएक्ट करके क्या बना रही है आपकी ये कार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड बना रही है। और जो निकलने वाली ऊष्मा बच्चों क्या चौरानवे किलो कैलोरी है। कितना है बच्चों, चौरानवे किलो कैलोरी है।
तो ये चौरानवे किलो कैलोरी है बच्चों, ये उष्मा क्या निकल रही है, निकल रही है। अब कैसे बात पता चली बच्चों? अब देखिए ये चौरानवे मतलब अगर कोई निकल रही उष्मा तो उत्पाद के साइड प्लस साइन के साथ उस उष्मा को दर्शाएंगे। जो प्लस है बच्चों क्या निकलना, ये प्लस क्या दर्शा रहा है आपको, उष्मा क्या निकल रही है, निकलना दर्शा रही है। अब हम बात करेंगे उष्माशोषी, उष्माशोषी अभिक्रिया। अब उष्माशोषी अभिक्रिया क्या होती है बच्चों? उष्माशोषी अभिक्रिया क्या होती है? वह अभिक्रिया जिसमें उष्मा लगती है, अवशोषित होती है। क्या बच्चों? वह अभिक्रिया, वह अभिक्रिया जिसमें, वह अभिक्रिया जिसमें उष्मा अवशोषित होती है, वह अभिक्रिया जिसमें उष्मा अवशोषित होती है उसे, उसे उष्माशोषी अभिक्रिया, उसे उष्माशोषी अभिक्रिया कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? उष्माशोषी अभिक्रिया कहते हैं। अगर हम आपके एग्जाम्पल की बात करें, जैसे बच्चों नाइट्रोजन ऑक्सीजन से रिएक्ट करके बच्चों को क्या बना रहा है, टू एन ओ बना रहा है। क्या बना रहा है बच्चों? टू एन ओ आपका नाइट्रिक ऑक्साइड बना रहा है। और इसमें अवशोषित होने वाले उष्मा क्या है, 45 किलो कैलोरी है बच्चों। तो इस प्रकार से यह अभिक्रिया क्या है बच्चों, उष्माशोषी अभिक्रिया है। अगर उष्मा छेपी होगी तो उष्मा निकलेगी और उसको पॉजिटिव साइन के साथ, उष्मा को पॉजिटिव साइन के साथ उत्पाद की ओर दर्शाएंगे, और उष्मा अवशोषित होगी तो उसे निगेटिव साइन के साथ उत्पाद की तरफ लिखेंगे, दर्शाएंगे। आई होप बच्चों यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद है तो इसे लाइक कीजिए, अगर चैनल पर पहली बार आए बच्चों इसे सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं बच्चों हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बच्चों जय हिंद, जय भारत।